तो यार कैसे हैं आप से भी लोग तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में इसी सिंपल से रबर्ड बैंड प्रावर्ड एयर प्लेन को बनाने वाला हूँ और वह भी बहुत ही आसान तरीके से तो फ्रेंट्स वीडियो बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग और स्पैशल है केसे वर्ग करता है तो फ्रेंट्स हम इसका फ्लाइट टेस्ट भी करेंगी कि कैसा उड़ता है तो वीडियो के लाश्ट में करेंगे अभी फटा फट से बना लेते हैं तोफ्रेंट्स इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको एक मंदलब कुछ इस तरीके की लखड़ी चाहिए होगी मतलब जो कि कुछ इतनी मोटी हो और बहुत ही लाइट वेट होनी चाहिए और इतनी लंबी हो तो फ्रेंट्स उसके बाद आपको यह फोम की प्लेट से ले लेने होगी आपको असानी से मार्केट से बहुत ही जाजा सस्ती मिल जाएंगी मतलब एक रूपय में एक प्लेट ऐस किस तरीके से कौनसा पार्ट कितने सेंटिमीतर का कट करूँ गा तो फ्रेंट्स आपने देख लिया होगा अब आप बहुत जाओ सान तरीक से मतलब इसे कट कर पाएंगे तो फ्रेंट्स मैं इसे फटाफट से कट कर ले नहow पूरे जो भी पार्ट्स है तो ऐरोप्लेन के तो friends एक comment मुझे जरूर करके बताना कि मैं वीडियो में यह सब दिखाया करूँ जैसे मैं यह cut कर रहा हूँ तो friends मैं यह wing cut कर रहा हूँ और पीछे के wings cut करूँगा तो यह comment जरूर करके बताना कि मैं यह सब दिखाया करूँ या सिर्फ इसका measurement दिखा के खाली मतलब parts इसके cut करके रख लिया करूँ और वो आपको directly दिखा दिया करूँ तो friends इससे थोड़ा सा मतलब ही होता है कि यहा time बचता है तो friends आप मुझे comment करके यह जरूर से बताना अभी इस वीडियो में तो parts cut करके दिखाऊंगा पर कोई बात नहीं मैंने इसे वीडियो को बहुत ही जादा fast कर दिया तो मैं यह 2-3 मिनट में ही मैं सारे parts के cut कर लूँगा तो friends यह देखना जोरूर मतलब आसानी रहेगी आपको भी तो friends विंक को कुछ इस तरीके से मोंड़ना होगा जिससे की मतलब बढ़िया लगे और इसका balance बढ़िया बनता रहे तो friends हाँ मैं जानता हूँ कि मतलब वीडियो थोड़ी सी जादा लंबी जरूर होगी है तो friends वीडियो को बिना skip कर देखना मैं बहुत ही जादा fastly आपको दिखाऊंगा मतलब अगर आप नहीं देखोगे ऐसे तो आपको जादा समझ नहीं आएगा मतलब directly अगर मैं दिखा दूँगा तो शायद आपको समझ कम आए तो friends इसलिए बोलना हूँ कि मतलब देखो और तब ही आप बढ़िया से बना पाओगे घर पे तो friends यह भी मुझे कमेंट करके बढ़ाना कि आप क्या आप इसे घर पे बनाने वाले हो या नहीं तो friends यह पीछे वाले विंग है तो मैं इसे भी कट कर ले रहा हूँ तो friends यह इसे बहुत ही असान तरीके से मतलब कोई hard अटो है नहीं यह फोम की कट नहीं होगा तो friends यह सीजर से बड़े अराम तरीके से असानी से कट हो जाता है तो friends यह पीछे वाला विंग को भी मैं कट कर ले रहा हूँ तो friends यह कुछ इस तरीके से यह रख लेंगे हम इसके उपर और यह देखें मैंने से कट कर लिया तो friends अब एकी चीज बची है जो की wings के नीचे support जो हम देंगे तो friends उसे हमने कट कर लिया तो हम इसे double कर ले रहे हैं ताकि मतलब थोड़ी मजबूती बनी रहे और इसका base थोड़ा strong होगा तो बढ़िया रहेगा मतलब दिखने में बढ़िया लगेगा तो friends यह देखिए मैं कुछ इस तरीके से सारे parts को cut करके ऐसे रख लिया हूँ तो friends मैं यही दिखा रहा था कि मैं directly ऐसे दिखा दिया करूँ यहां friends जो पीछे बना बना के दिखाया करके दिखाया है वैसे दिखाया करूँ तो यह कमेंट में ज़रूर बताना है मुझे तो friends इसके part कुछ इस तरीके से लग जाएंगे तो friends मैं directly febicool से सारे parts को चिपका के आपको दिखा दूँगा directly plane तो friends यह देखिए कुछ इस तरीके से की ऊपर इसके चिपक जाएगा तो friends चलो यार इसे फटा फट से febicool से चिपका दे रहे हैं तो friends यह देखिए कि अब चिपक चुका है तो friends इसे मुझे चिपकाने में लगभग मतलब 8-9 घंटे लगते है febicool को सुखने में तो मुझे भी इतना ही समय लगा तो friends यह देखिए अब यह बढ़िया तरके से चिपक चुका है मतलब यह बढ़िया तरके से balance भी है कोई भी मतलब दिक्कत की बात ही नहीं है तो friends यह lightweight भी बहुत है मतलब भारी विल्कुल भी नहीं क्योंकि कुछ इसमें भारी चीज लगी ही नहीं तो friends यह बहुत ही जादा lightweight है तो friends चलो यार अब इसके wings भी बना लेते हैं तो friends यह आपको केन ले लेना होगा तो friends मतलब इस तरीके से कट कर लेना होगा Caesar की help से तो friends पहले तो मैंसे मतलब wings ऐसे कट कर ले रहा हूं बाहर निकाल ले रहा हूं वह हलकी से भारी रहती है और मोटी रहती है तो friends यह अलम्यूनियम जो प्लेट है वह बहुत ही पतली है मतलब मजबूत है तो यह बढ़िया से air को कट करेगी इसलिए मैंने केन का इस्तमाल किया तो friends इसे पीछे से भी कुछ इस तरीके से कट कर ले रहा हूं कुछ इसी तरीके से कट कर लेना होगा मतलब अलग नहीं कट कर लेना होगा तो friends यह देखिए मैंने दूसरा भी कट कर लिया तो friends यह कुछ इस तरीके से हमारे airplane के सामने कुछ इस तरीके से लग जाएंगे तो फ्रेंट्स यार आभी देखने में मतलब बढ़िया लग रहे हैं तो लगके और बढ़िया लगेंगे तो फ्रेंट्स इसको चिपकाने के लिए इसके बीच में आपको ये तूथ पिक का इस्तमाल कर रहा हूं ह्कूए तो हम भी जारू की ले सकते हैं तो फंज मैं तोटफ़ी का इस स्थमाल कर रहा हूं और इसे कटाcomb लेता हुए हूँ हम यहां इतनी लंबी चाहिए है से जिर रहें हैं तो फेर्फिकुक की हर्फ जिपकर सकते हैं आरीजे जिपकर से 0 इसे कुछ इस तरीके से शुपकाना होगा कि बलब यह चले तो पीछे को हवा यह फेक है तो फ्रेंड्स यह कुछ इस तरीके से दिख於 योगा मतलब ये बराबर नहीं है एक साइट को मोड़ा और दूसरा दूसरी साइट को तो उसके बाद आपको एक पैन लेना अऊगा और पैन के सामने वाला हिस्से को आपको कट कर लेना होगा तो फ्रेंडस को कुछ इस तरीके से दिखाईगा तो जोल भी करें भीद्प को को इस पीलते हैं चुछ पीटोल से यह पुरे के से अरीके से कुछ अब तील तो कि माब कि बङते हम अब इसे फैन इसी में फिसा हैं गे तो सिफ्य आइंगी जब कि ऑफ से नहीं है तो यह बढ़ आराम तरीके से मतलब आसानी से चिपक जाएगा 5W कुक से तो फ्रेंटस आप कोई भी और मतलब एमसी अरल डाइट मतलब यूज कर सकते हैं वो थोड़ी भार ही हो जाती है इसलिए मैं वो सब यूज नहीं किया तो फ्रेंट्स यह देखिए चिपक चुका है तो फ्रेंट्स इसके ऊपर मैंने थ्रेड अलपेड दिया है तो फ्रेंट्स उसके बाद आपको एक हाड वायर बैड़ ले रही होगी तो फ्रेंट्स मैं आयरन वायर यूंए हुआ अापको इभायर हाग ने सकते हैं बस हाड होनी चाहिआ के वह तो फ्रेंट्स इसलिएक बाकु किर दुएन से एक तरीके से आपको मूड लेना होगा आपको ये के से मोड़ के तो फ्रेंट सापको एए ऐसे चिपका देना होगा से इसे कुछ इस तरीके से चिपका दिया है तो फेंट स आपकों ये दू मोती भी ले्ए लए नहें होाँ मतलब ये मेफ़ीं फॉर्श तूरु इसकी एक से काम नीचलेगा दो लगाने होगे हमें कियोंकि कि फ्रेंट्स दो फसेंगे नहीं एक फस जाएगा तो फ्रेंट्स ये देखिए अब दो ये लग चुके तो अब ये फ्रीली फैन मतलब भूमेगा पड़ी कासे तो फ्रेंट्स ये अब मैं इसके बीच से निकाल दे रहा हूं तो ये देखिए फैन कि इतनी बढ़िया तरीक मैंने इसे मोड लिए तो ये आपको कुछ इस तरीके से मोड लेना होगा इसे तो फ्रेंट्स ये देखिए आप ये बाहर भी निकल ली मतलब बढ़िया आए आपको ऐसे मोड नहीं होगा क्योंकि इसके उपर रवर्ट बैंड चड़ेगी तो ये मुडी नहीं होगी तो र इसलिए डाली कि मतलब रवर्ड बहुत तेजी से घीचेगी इसको तो फ्रेंट्स ये उखड़ा ना जाए इसलिए मैंने इसके उपर डवल मतलब आब ये बहुत ही जादा मजबूत हो गई है तो फ्रेंट्स ये दिकिए मैं आप उसरी डायरेक्शन में इसे ऐसे कुछ इ से की टेस्टिंग की तो फ्रेंट्स उससे पहले मैं दो बाते आपको पता देना चाहता हूं कि पहले वारी वीडियो जो मेरी फर्स्ट वीडियो थी यूट्यूब पे उस पर रहा है यही सेंव आरोक्लें बनाया था और उसमें प्रेंट्स मैंने एक बैटरी और एक और मो तो फ्रेंट्स जैसा कि आपने देखा कि बहुत ही बढ़िया वह फलाई कर रहा था तो फ्रेंट्स वह तो एक एलेक्ट्रिक एयर प्लैन था मतलब उसमें एक बैटरी और एक मोटर का यूज किया था पर फ्रेंट्स हम इसमें एक रबर बैंड का यूज कर रहे हैं मतलब मतलब खाली के एक रबना हुआ है तो फ्रेंट्स ये देखते हैं कि प्लाई करेगा रही तूप एक दूसरी पात चाहता हूं कि हमारे चैनल इभगया ने मैंने सोचा भी नहीं था कभी मैं कभी मेरे 20 या अच्छे सब्सक्राइबर होते थे तब मतलब महीने में एकाद आ जाता तो कोई बात नहीं और आपने फ्रेंट्स बहुत साधा प्यार दिया हमको और फ्रेंट्स हमारी आज 1000 सब्सक्राइबर प्लस हो चुके हैं तो चलो यार इसकी टेस्टिंग कर ले तो फ्रेंट्स इस एरोप्रेंट कोड़ाने के लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना मतलब कोई बैटरी तो है इनी इसमें तो फ्रेंट्स इसमें एक रबर बैंड का यूज किया गया है तो फ्रेंट्स मैं इसे अपोजिट फैन व्यादी एक मतलब यह गूहां रहे बाफिस फैन तो फ्रेंट्स मैं आपको बता देनी खाता हूं कि इसे मैं ने पहली बार इमदलब अभी आपकी के मेरे पास दूसरी भी नहीं है तो फ्रेंट से इसे कुछ इस तरीके से हमें छोड़ देना होगा कि अगर कि अगर कि अगर कि तो फ्रेंट से देखा कि मतलब ये इस तरीके से उड़ता है मैं आपको और दिखा दे रहाया और दे छून क्योंट से और कि अगरशर्ट के रखिय काता है हाँ टिक फराइंट से ऐसा भी नहीं रहा हुआ तो फ्रेंट से अब मैं ऐसे करDas करें आगर करते हैं में एक दू दिन में अगर आप एक दू दिन बाद ये वीडियो देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा उसे जरूर जा के देखना अगर वह लिंक होगा तो फ्रेंट से अगर यहां से तूट चुकी है तो फ्रेंट मैं ऐसे एक बार उड़ा के दिखा दे रहूं कि यह रिलोड़ेड है तो अब इसे एक बार चला के दिखाई दे रहे हैं कि आप कि अग्या तो फ्रेंट्स बढ़िया लगाओ यह एरोप्लेन तो यार लाइक जरूर करना हम इसे पूरी अपग्रेड करने की कोशिश करेंगे ताकि यह मतलब बढ़िया से उड़ सके क्योंकि फ्रेंट्स यह रवर बैंट पावर्ड प्लेन बहुत बढ़िया उड़ते हैं तो फ्रे